दिल्ली NCR सहिद देश के कई हिस्सों में फ्लाट खरीदारों को अपने घर की जगा सिर्व निराशा ही हात लगी है कई बार तो दस साल इंतजार करने के बावजूद भी लोगों को अपने घर की छट नसीब नहीं होती है कितना लंबा समय हो सकता है दस साल का वक्त देखिए इस रिपोर्ट में दिल्ली NCR सहिद देश के कई भागों में घर खरीदार अपने आपको असहाई महसूस कर रहे हैं क्योंकि बिल्डर उनको उनके फ्लाट का पोजेशन नहीं दे रहे हैं रियाल्टी प्रोजेक्ट्स बन पड़े हैं और उनके वापस चालू होने के कई जगा कोई आथार नहीं दिख रहे हैं हाला के बिल्डर को बुकिंग अमाउंट मिल चुका है बिल्डर बायर के जो समस्या है ये कोई समस्या एक दिन में खड़ी नहीं वी है ये पिछले दस सालों में ये समस्या लगातार चलती आ रही है और हम लगातार दस साल से इसके लिए अपनी लड़ाई अपने घरों की लड़ाई जो है वो लड़ रहे हैं बहराल National Consumer Disputes Redressal Commission यानी NCDRC ने घर खरीदारों के हित में कदम उठाते हुए ये फैसला लिया है कि जिस सोसाइटी में घर खरीदार ने फ्लैट बुक कराया है अगर उसमें एक साल तक रुका हुआ काम चालू नहीं हुआ तो खरीदार बिल्डर से पैसे वापस मांग सकते हैं कई किसों में तो आज से दस साल पहले भी जिन लोगों ने घर बुक कराया है उन्हें आज तक अपने घर की छथ नसीब नहीं हुई है कितना बड़ा होता है दस साल? दस साल में इंसान की जिन्दगी में क्या-क्या बदल जाता है एक बच्चा जो क्लास वन में अड्मिशन लेता है इस दोरान वो कॉलेज में चला जाता है और एक पचास साल का मिडल एजेड आदमी वरिश्ट नागरिक की श्टेणी में चला जाता है एक नई चमचमाती डीजल गाड़ी जो आपने घर लाई है दस साल के बाद आप उसे घर से बाहर भी नहीं ले जा सकते हैं मंगलियान दो बार मार्स पर जाकर चार-चार साल की अपनी समय सीमा पूरी कर वापस आ जाता है और दस ग्राम सोने का दाम लगबग तीन गुना बढ़ जाता है हमारे कितने वायर जो सीनियर थे जिनकी डेथ भी हो गई जो की फुल पेमेट कर चुके हैं उनको फ्लैट नहीं मिला उनकी डेथ हो गई उनका परिवार जो सड़क पे घुम रहा है और सबसे दुखत संभावना कि दस साल पहले बुक कराए गए फ्लैट के खरीदार की एक लंबी बीमारी के बाद मौत भी हो सकती है समराच शर्मा गो निउस